नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका I A S prep पर। आज की तारीख है इकतीस दिसंबर दो हज़ार उन्नीस, यानी कि इस साल का आखिरी दिन। आज के करंट अफेयर को डिस्कस करने से पहले एक सुविचार। आशावादी होना वह विश्वास है जो हमें उपलब्धि की तरफ ले जाता है। बिना आशा व उम्मीद के कुछ भी नहीं किया जा सकता। कई बार जीवन में बहुत कुछ गड़बड़ होता है, रिजल्ट्स खराब होते हैं, फैमिली में प्रॉब्लम आती है, लगातार कई बार ये घटनाएं ऐसे रिपीट होती हैं, लगता है कुछ भी पॉजिटिव नहीं होना है, कुछ भी पॉजिटिव नहीं हो रहा है और जो भी हो रहा है वो निगेटिव ही हो रहा है। लेकिन क्या आशा छोड़ देनी चाहिए? नहीं। अगर आशा आप छोड़ देंगे, उम्मीद छोड़ देंगे, तो शायद कुछ भी आप हासिल ना कर सकें। इसलिए ये आशा और उम्मीद कभी नहीं छोड़ना चाहिए। दुख का कारण ये आशा और उम्मीद ही होती है, लेकिन इनके बिना जीवन नहीं जिया सकता। ये कहा था हेलेन केलर ने। चलिए आज का करंट अफेयर हम डिस्कस करते हैं। कल से कोशिश रहेगी एक जनवरी से मॉर्निंग में जल्दी से जल्दी ये आपको करंट अफेयर मिले, आपको टाइम बता दिया जाएगा। देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ कौन बनाए गए, एक सामान्य सा प्रश्न ये हो सकता है। और ये बने हैं सेना प्रमुख जनरल बिपिन रावत। अभी ये इकसठ साल के हैं। ये एज इसलिए लिखी गई है क्योंकि इसका महत्व है। देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ, जिसको शॉर्ट फॉर्म में क्या कहा जा रहा है, सी डी एस, है ना। कंबाइंड डिफेंस सर्विसेज, वो सी डी एस अलग होता है। ये चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के लिए भी सी डी एस शब्द प्रयुक्त किया जा रहा है, इनको बनाया गया है। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ के लिए अधिकतम आयु सीमा पैंसठ वर्ष है, तो अभी ये इकसठ साल के हैं। पैंसठ साल तक जब तक इनकी उम्र होगी तब तक इस पद पर ये रहेंगे, यानी कि लगभग चार साल का कार्यकाल इनका होगा। सी डी एस का पद छोड़ने के बाद व्यक्ति सरकारी पद ग्रहण नहीं कर सकेगा, ये शर्त रखी गई है। पांच साल तक निजी जिम्मेदारी भी ये नहीं संभाल सकेंगे, यानी कि कोई निजी कंपनी में या कहीं पे काम करना चाहें तो पांच साल तक ये काम नहीं कर पाएंगे। ये तो बात हो गई देश के पहले चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ की। लेकिन ये जब सी डी एस बनाए गए तो एक पद रिक्त हुआ, वो था थल सेना के प्रमुख का। लेफ्टिनेंट जनरल मनोज मुकुंद रनवड़े को अट्ठाईसवें सेना प्रमुख के तौर पर नियुक्त किया गया। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट न्यूज है, एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है। पहले भी हम डिस्कस कर चुके हैं कि चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ का कार्यक्षेत्र क्या होगा, लेकिन एक बार फिर से हम इसको रिवाइज कराए दे रहे हैं। ये नौसेना, सेना और वायुसेना तीनों का सम्मिलित रूप से कार्यक्षेत्र इनका होगा। और हर सेनाओं के आ, समझ लीजिए कि कोई भी कार्य जो होगा वो इनके अंडर में होगा, है ना। सा, सा, सारी सेनाएं अब इनके अंडर में कार्य करेंगी। अंडर का मतलब यहाँ गलत मत लीजिएगा कि इनके आदेश के बिना कुछ नहीं होगा और सारे पद समाप्त हो जाएंगे, ऐसा नहीं है। लेकिन बहुत सारा मैनेजमेंट अब इनके हाथ में होगा। इसके अलावा जो सबसे प्रमुख बात है, मैंने आपको बताया था कि ये गृह मंत्री और प्रधानमंत्री के सलाहकार भी होंगे। स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर हमारे प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ पद के लिए घोषणा की थी कि इसको सृजित किया जाएगा और भारतीय थल सेना, नौसेना और वायुसेना के बीच में समन्वय स्थापित किया जाएगा। तो उसी लिए, उसी कारण से, उसी क्रम में ये फैसला लिया गया है और विपिन रावत पहले सी डी एस बन गए हैं। तो प्रधानमंत्री और रक्षा मंत्री के लिए सैन्य सलाहकार अगर पूछा जाए आपसे सी डी एस होता है तो ये बात आप कहेंगे कि हाँ सही है, और ये सर्वोच्च अधिकारी होंगे, ये भी आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। अगला जो टॉपिक है, केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल का नया मुख्यालय बनाया जा रहा है। इसी के बहाने हम देखेंगे कि ये जो केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल है इसकी क्या महत्ता है और क्या है ये। ये जो मुख्यालय है दो सौ अस्सी करोड़ रुपए की लागत से निर्मित किया जा रहा है। इसका शिलान्यास नई दिल्ली में किया गया है। हमारे जो गृह मंत्री हैं अमित शाह, उन्होंने इसका शिलान्यास किया है। सी आर पी एफ कुल दो सौ छियालीस बटालियनों के साथ भारत में सबसे बड़ी केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल या अर्धसैनिक बल, चाहे आप इसको सशस्त्र पुलिस बल कहें या अर्धसैनिक बल कहें, ये सबसे बड़ा है। ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत काम करता है। ये भी प्रश्न पूछा जाता है कि किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। इसका लक्ष्य सरकार को कानून, सार्वजनिक आदेश और आंतरिक सुरक्षा को प्रभावी ढंग से कुशलता से बनाए रखने, राष्ट्रीय अखंडता को संरक्षित करने, संविधान की सर्वोच्चता को कायम रखकर सामाजिक सद्भाव और विकास को बढ़ावा देना है। इस उद्देश्य से इसको गठित किया गया था और ये अपना काम अक्सर ऐसे करता रहता है। अब यहाँ पर बात आती है कि ये जो ये पूरा बल है ये और कौन से कार्य करता है। तो कानून व्यवस्था बनाए रखने के लिए, कोई भी विद्रोह उनको नियंत्रित करने के लिए ये तो कार्य करता ही है। साथ में जो नक्सल विरोधी अभियान होते हैं उसके लिए काम करता है। जो भी आतंकवादी गतिविधियां होती हैं, आतंकवादी हमले हो जाते हैं, कभी भी हो सकते हैं, आतंकवाद विरोधी जो भी अभियान होते हैं उन संकटों से निपटने के लिए इसकी बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। नागरिकों के बचाव के लिए ये बहुत महत्वपूर्ण होता है। आगे हम बात करते हैं अगली न्यूज की। वो न्यूज है सतत विकास लक्ष्य एस डी जी सूचकांक दो हज़ार उन्नीस। ये जो सूचकांक है ये जारी किया गया है, किसके द्वारा जारी किया गया है, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है, क्योंकि सबसे सामान्य प्रश्न यही बनता है कि कौन इसको जारी करता है। तो ये जारी किया गया है नीति आयोग के द्वारा। नीति आयोग ने इसको जारी किया है। सामाजिक, आर्थिक और पर्यावरणीय मानकों पर राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के प्रदेशों के प्रदर्शन का इसमें मूल्यांकन किया जाता है।
इस समय नीति आयोग के जो सी ई ओ हैं वो अभी अभी अमिताभ कांत हैं, सॉरी अमिताभ कांत, उन्होंने ही ये एस डी जी इंडिया इंडेक्स दो हज़ार उन्नीस को जारी किया है। इसमें देखा जाए तो केरल सत्तर अंक के साथ शीर्ष स्थान पर बरकरार है, जबकि बिहार का प्रदर्शन सबसे खराब रहा है। हिमाचल प्रदेश दूसरे स्थान पर है, आंध्र प्रदेश उसके बाद में है, फिर तमिलनाडु है, फिर तेलंगाना। इन तीनों को मिलाकर तीसरे स्थान पर संयुक्त स्थान इनको दिया गया है। किनको किनको तीसरे स्थान पर? आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और तेलंगाना, ये संयुक्त रूप से हैं। तो प्रथम स्थान पर केरल हो गया, द्वितीय स्थान पर हिमाचल प्रदेश हो गया और तृतीय स्थान पर आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु और तेलंगाना, तीनों को संयुक्त रूप से यह स्थान दिया गया है। उत्तर प्रदेश, उड़ीसा और सिक्किम में सर्वाधिक सुधार प्रदर्शित किया गया है। तो ये की खुशी की बात है कि उत्तर प्रदेश भी इसमें शामिल है और इसमें काफी सुधार हुआ है। तो ये तीन स्टेट हैं जिसमें सबसे ज्यादा सुधार हुआ है। एस डी जी इंडिया index को पिछले साल नीति आयोग ने संयुक्त राष्ट्र के सहयोग से शुरू किया था और सुझाए गए सत्रह में से सोलह लक्ष्य को मानक बनाया था। सत्रह जो लक्ष्य हैं वो संयुक्त राष्ट्र सुझाता है, उसमें से सोलह लक्ष्यों को इन्होंने मानक बनाया था। इस साल राज्यों का जो मूल्यांकन है, संयुक्त राष्ट्र द्वारा जो सुझाए गए तीन सौ छह मानक हैं, उनमें से चौवन चौवन लक्ष्यों को लेकर सौ सूचकांकों के आधार पर तैयार किया गया है और इसमें केरल शीर्ष स्थान पर है, लेकिन इसको अंक कितने मिले हैं? केवल सत्तर अंक मिले हैं। तो ये ध्यान में रखना है क्योंकि इससे प्रश्न बनना ही है। और इसमें सत्तर अंकों के साथ अगर देखा जाए कि केंद्र शासित प्रदेश कौन सा सबसे आगे है, तो सत्तर अंक इसको भी मिले हैं, वो है चंडीगढ़। और चंडीगढ़ केंद्र शासित प्रदेशों में सबसे आगे है। वैसे राज्यों में केरल सबसे आगे है और बाकी दूसरे स्थान पर हिमाचल प्रदेश आपने देखा है, और इसको ध्यान रखिएगा। बिहार, झारखंड, अरुणाचल प्रदेश, इन्होंने बहुत खराब प्रदर्शन किया है। और अमिताभ कांत ने जब ये रिपोर्ट जारी की तो उन्होंने कहा कि संयुक्त राष्ट्र का जो दो हज़ार तीस का एस डी जी लक्ष्य है वो भारत के बिना उसे कभी नहीं हासिल हो सकता, और हम संयुक्त राष्ट्र के एस डी जी लक्ष्य को हासिल करने के लिए प्रतिबद्ध हैं और इसको हम कोशिश करेंगे कि अच्छे से अच्छा करें। देखिए, जब ये सूचकांक जारी किए जाते हैं तो इसमें कमियां पता चलती हैं, स्ट्रेंथ पता चलती हैं, तो इस आधार पर हम आगे की नीतियों को तैयार करते हैं। ठीक है, अगर इसमें थोड़ी सी बात और की जाए तो पश्चिम बंगाल ने भी नीति आयोग का जो एस डी जी सूचकांक है उसमें एक अच्छा प्रदर्शन किया है, लेकिन शिक्षा के स्तर में ये पश्चिम बंगाल को तीन शीर्ष राज्यों में होना चाहिए था ऐसा कहा गया, लेकिन ये है नहीं। ठीक है, होना चाहिए था इसको। वैसे पश्चिम बंगाल का चौदहवां स्थान है, अगर समग्र रूप से देखा जाए तो चौदहवां स्थान है, तो उस हिसाब से इसने अच्छा प्रदर्शन किया है। इसमें जो रिपोर्ट है उसमें स्वच्छता, उद्योग, नवाचार, इन सारी चीजों को कंसीडर किया गया और दो हज़ार अठारह के मुकाबले दो हज़ार उन्नीस में भारत में अगर समग्र अंक देखा जाए तो सत्तावन से बढ़कर साठ अंक अर्जित किया। तो भारत ने तीन अंक का इसमें इजाफा किया है। कुपोषण और लैंगिक असमानता की अगर बात करें तो भारत के लिए अभी भी बहुत सकारात्मक स्थिति नहीं है। सरकार को अभी भी इस पे ज्यादा जोर देने की जरूरत है, किसमें, जो लैंगिक असमानता है और कुपोषण है, इन दोनों पे। आगे इसमें रिपोर्ट में और बहुत सारी बातें कही गई हैं, लेकिन जो काम की बातें थी वो हो गई। एक बात इसमें गरीबी मिटाने के मामले में कही गई है, तो गरीबी मिटाने के मामले में अच्छा प्रदर्शन करने वाले जो राज्य हैं उसमें तमिलनाडु, त्रिपुरा, आंध्र प्रदेश रहा है। शून्य भुखमरी के मानक पर अगर हम देखें तो गोवा, मिजोरम, केरल रहे हैं, है ना, यानी कि यहाँ पर भुखमरी बिल्कुल नहीं है। भाई इतनी बातें इसके बारे में काफी है। क्रिस्टीना कोच कौन है, इन पे प्रश्न बनना तय है। क्रिस्टीना कोच जो है ये कौन है, इन पे प्रश्न बनना तय है। ये है अंतरिक्ष यात्री, महिला वर्ग में ऐसी अंतरिक्ष यात्री जिन्होंने अंतरिक्ष स्टेशन में सबसे अधिक समय व्यतीत करने का रिकॉर्ड बनाया है। ये आज इसलिए चर्चा में, अभी ये वापस नहीं आई हैं लेकिन रिकॉर्ड टूट गया इसलिए आज ये चर्चा में है और हर पेपर में ये न्यूज है। ये है क्रिस्टीना कोच, देखिए इनसे प्रेरणा लेनी चाहिए हम लोगों को। कोच ने पेगी विटसन के रिकॉर्ड को तोड़ा है। पेगी विटसन ने दो हज़ार सोलह सत्रह में दो सौ अट्ठासी दिनों तक अंतरिक्ष में रह के रिकॉर्ड बनाया था और फिर इस रिकॉर्ड को इन्होंने तोड़ दिया है क्रिस्टीना कोच ने। यानी कि महिला वर्ग में देखा जाए तो अभी तक सबसे ज्यादा समय तक रहने वाली महिला ये हो गई है। पुरुष वर्ग में अमेरिका के स्कॉट केली जो है वो अंतरिक्ष स्टेशन में सबसे ज्यादा समय तक रहने वाले व्यक्ति हैं। दो हज़ार पंद्रह सोलह में इन्होंने तीन सौ चालीस दिनों का रिकॉर्ड बनाया था। अभी जो ये हैं क्रिस्टीना कोच, ये नासा की तरफ से गई हैं। नासा अमेरिका सरकार की स्पेस एजेंसी है, आपको पता है। उन्नीस सौ अट्ठावन में ये गठित हुई थी। इसकी स्थापना जब हुई थी उस समय वहां के राष्ट्रपति कौन थे, ये भी इंपॉर्टेंट है, वो थे आइजनहावर। उन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी इसके गठन में। नासा ने जो अपने महत्वपूर्ण अभियान चलाए हैं उनमें बहुत सारे अभियान हैं, जैसे अपोलो आपसे पूछा जाता है, स्काई लैब पूछा जाता है, अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन भी पूछा जाता है। थोड़ी सी बात यहाँ पर मैं करना चाहूंगा अंतर्राष्ट्रीय स्पेस स्टेशन जो है, मतलब अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन के बारे में थोड़ी सी बात। ये है क्या? अगर आपसे पूछा जाए कि I S S है क्या, तो I S S की ऊंचाई एक तो इंपॉर्टेंट है, तीन सौ तीस से चार सौ पैंतीस मीटर की ऊंचाई पर यह होता है और ये बानवे मिनट में पृथ्वी की एक परिक्रमा पूरी करता है। तो ऊंचाई भी आप इसको ध्यान में रखिए, ये तीन सौ तीस से तीन सौ तीस से चार सौ पैंतीस किलोमीटर की ऊंचाई पर होता है और बानवे मिनट में ये पृथ्वी की परिक्रमा करता है। एक दिन में पंद्रह दशमलव पांच बार पृथ्वी की परिक्रमा ये करता है। I S S कार्यक्रम जो है ये पांच अंतरिक्ष एजेंसियां हैं जिनका सम्मिलित प्रयास है। इसमें ये पांचों एजेंसियां आपको पता होनी चाहिए। इसमें एक है नासा, दूसरी है रसिया की अंतरिक्ष एजेंसी जो जिसका नाम है रोसकासमास, तीसरा है यानी कि दूसरा हो गया रोसकासमास, ये सब ऐसी इंफॉर्मेशन है जो आपको किसी न किसी बहाने पढ़ना होता है और प्रश्न इससे पूछे जाते हैं। अगली जापान की एजेंसी है, उसको कहते हैं क्या, जाक्सा। एक यूरोपियन एजेंसी है जिसको यूरोपियन स्पेस एजेंसी कहते हैं, और एक कनाडा की एजेंसी है जिसको कनाडियन स्पेस एजेंसी कहते हैं। तो पांच राज्यों देशों का ये संयुक्त प्रयास है। तो इस तरह से आपको ये ध्यान में रखना है। अभी जो क्रिस्टीना कोच हैं ये फरवरी दो हज़ार बीस में वापस आएंगी। जब ये फरवरी दो हज़ार बीस में आएंगी तब इनका तीन सौ अट्ठाईस दिन पूरा होगा। अभी पूरा नहीं हुआ है लेकिन रिकॉर्ड टूटा है, इसलिए ये चर्चा में है। India state of forest report दो हज़ार उन्नीस जारी की गई है। यहाँ पर केवल हम इंपॉर्टेंट चीजें देखेंगे। इसका एक अलग से वीडियो बनाया जा चुका है, वो आपको मिल जाएगा, शाम तक मैं पब्लिश कर दूंगा और उसमें डिटेल में हम बात कर लेंगे। तो India state of forest report दो हज़ार उन्नीस में जो महत्वपूर्ण बातें हैं जहां से प्रश्न डायरेक्टली बनते ही हैं, उनमें पहली बात है कि कुल वनाच्छादित क्षेत्र फॉरेस्ट कवर जो है वो सात लाख बारह हजार दो सौ उनचास वर्ग किलोमीटर का है। और ये प्रश्न न पूछ के प्रश्न पूछा जाता है कि कितने परसेंट है। तो वनाच्छादित क्षेत्र या फॉरेस्ट कवर आपसे पूछा जाएगा तो इक्कीस पॉइंट छह सात परसेंट, ये याद रखिएगा। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए ट्री कवर, तो ट्री कवर जो है वो पंचानवे दो हजार सत्ताईस वर्ग किलोमीटर है, पंचानवे हजार सत्ताईस वर्ग किलोमीटर है और ये देश की कुल भौगोलिक क्षेत्र का दो पॉइंट आठ नौ परसेंट है। अगर इसी में कुल पूछ लिया जाए कुल वनाच्छादित और ट्री कवर दोनों मिला के, तो इन दोनों को ऐड कर देते हैं इक्कीस दशमलव छह सात और ये है दो पॉइंट आठ नौ, तो इसको जब ऐड कर देंगे तो ये आ जाएगा चौबीस पॉइंट पाँच छह, चौबीस पॉइंट पाँच छह ये आ जाएगा। ये आपको ध्यान में रखना है। देखिए यहां से प्रश्न बनते हैं। इसके अलावा जो प्रश्न बनते हैं उसमें है कि इंडिया स्टेट रिपोर्ट जो आई है, स्टेट ऑफ फॉरेस्ट रिपोर्ट दो हज़ार सत्रह उन्नीस जो आई है, वो सत्रह के मुकाबले इसमें फॉरेस्ट कवर में कितनी वृद्धि हुई है, तो वृद्धि बहुत ज्यादा नहीं हुई है, zero point five six percent हुई है, आधे परसेंट से थोड़ी सी ज्यादा। अगर आपसे वर्ग किलोमीटर में पूछा जाए तो तीन हजार नौ सौ छिहत्तर वर्ग किलोमीटर। जो राज्य रहे हैं जिनमें सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है तो उनमें एक राज्य है कर्नाटक, जिसमें सबसे ज्यादा वृद्धि हुई है एक हजार पच्चीस वर्ग किलोमीटर, और दूसरे स्थान पर है आंध्र प्रदेश जिसमें नौ सौ नब्बे वर्ग किलोमीटर, तीसरे पे है केरला आठ सौ तेईस वर्ग किलोमीटर और चौथे पे है जम्मू कश्मीर तीन सौ इकहत्तर वर्ग किलोमीटर। तीन स्थान जरूर याद रखिएगा, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और उसके बाद में केरल। तो ये कर्नाटक हो गया, फिर आंध्र प्रदेश हो गया और फिर केरल हो गया। कॉक, ये फार्मूला कॉक बन गया। साइबर अपराध के मुकाबले है तो अंतर्राष्ट्रीय नीति प्रस्ताव एक पास किया गया है। ये जो न्यूज थी ये कल मुझे डिस्कस करनी थी, स्लाइड मिस हो गई थी। अगस्त दो हज़ार बीस में इसके बारे में एक बैठक इसके लिए आयोजित की जाएगी।
जब अगस्त दो हज़ार बीस में जो ये बैठक आयोजित की जाएगी, इसमें नया ड्राफ्ट एक बनाया गया है, उसके तहत विशेषज्ञ समिति की स्थापना की जाएगी और इसमें इंपॉर्टेंट बात है कि इसमें विश्व के सभी क्षेत्रों को शामिल किया जाना है। बुडापेस्ट कन्वेंशन एक है जो साइबर अपराध की प्रथम संधि थी। साइबर अपराध से रिलेटेड अगर आपसे कोई संधि पूछी जाए कि पहली संधि कौन थी, तो यह है बुडापेस्ट कन्वेंशन। वर्तमान में यह संयुक्त राष्ट्र के तहत एकमात्र ऐसी संधि है जिसका संबंध साइबर अपराध से है। तो साइबर अपराध होता क्या है आपको पता है? साइबर अपराध जांच और साइबर फॉरेंसिक पर अगर आ, हम बात करें तो अभी यहाँ इंडिया में भी एक सम्मेलन हुआ था चार से पांच सितंबर दो हज़ार उन्नीस में, नई दिल्ली में ये हुआ था और इसका जो इसकी अध्यक्षता जिस किया था ऋषि कुमार शुक्ला ने, जो सी बी आई के निदेशक हैं। साइबर अपराध क्या होता है? साइबर अपराध के अंतर्गत ऐसे अपराधों को शामिल किया जाता है जिनका संबंध कंप्यूटर और नेटवर्क से होता है। किसी की भी निजी जानकारी कंप्यूटर से निकाल लेना, चोरी कर लेना, ये साइबर अपराध है। स्पैम ईमेल करना, हैकिंग कर लेना, वायरस डाल देना, फिशिंग करना, ये सब जो शब्द हैं ये सब शब्द साइबर अपराध से रिलेटेड है। किसी की जानकारी को ऑनलाइन प्राप्त कर लेना, किसी की जानकारी के आधार पर उस पर नजर रखना, यानी कि ईमेल, इंटरनेट या इन चीजों को प्राप्त करके, साथ में और बहुत सारी चीजें हैं चीजें हैं। किसी पर हर समय नजर भी रखा जा सकता है और ये भी साइबर अपराध के श्रेणी में आता है। साइबर अपराध जो है वो बहुत बड़ी चुनौती है, क्योंकि इसमें बहुत जटिल, ये जो श्रेणी है अपराध की, ये बहुत जटिल होती है और इसको पहचानना, शिनाख्त करना बहुत मुश्किल होता है। तो इसमें अभी कौशल विकास की जरूरत है, फॉरेंसिक कौशल की इसमें और ज्यादा जरूरत है, जिससे कि साइबर अपराध रुक पाए। अन्य बहुत सारी चीजें हैं इससे रिलेटेड, लेकिन यहां पर इतना ही। भारत ने जो ये संधि है इसको अंगीकृत नहीं किया है, जो बुडापेस्ट कन्वेंशन है इसकी ड्राफ्टिंग में भी वो शामिल नहीं था। अगर ब्रिक्स का कोई एक और देश आपसे पूछा जाए जो इसमें शामिल नहीं था तो वो था ब्राजील। तो भारत और ब्राजील इसमें शामिल नहीं थे। Important one liner of the day, आज का जो इंपॉर्टेंट वन लाइनर है उसमें पहला है कि ऑस्ट्रेलिया के किस तेज गेंदबाज को अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा किसने की है, तो ये पीटर सीडल है। यानी कि किसने, ये पीटर सीडल का संबंध किस टीम से है ये पूछा जा सकता है, तो ये ऑस्ट्रेलियाई टीम से है, तेज गेंदबाज थे। और किस महिला क्रिकेटर को बी सी सी आई का दो हज़ार उन्नीस C K Naidu life time achievement पुरस्कार ये दिया गया, लाइफ टाइम पुरस्कार दिया गया, तो ये है अंजुम चोपड़ा। हाल ही में सांख्यिकी पर गठित समिति का प्रमुख कौन होगा, तो ये है सांख्यिकीविद प्रणव सेन। प्रणव सेन को इसका प्रमुख घोषित किया गया है, बनाया गया है। मांडू उत्सव किस राज्य में मनाया जाता है, तो मांडू उत्सव मनाया जाता है मध्य प्रदेश में। और उष्णकटिबंधीय चक्रवात सराय किस देश में आया, तो सराय आया है फिजी में। ये ऑनलाइनर है, इसमें और बहुत कुछ जानना नहीं है। फिजी कहाँ है, फिजी की लोकेशन अगर आपको ना पता हो तो इसमें देखिए।
Australia आप देख रहे हैं ना, ऑस्ट्रेलिया से ईस्ट में बढ़ेंगे तो ये वनुआतु पड़ेगा, वनुआतु के और ईस्ट में जाएंगे तो ये फिजी पड़ेगा और इसके और ईस्ट में टोंगा पड़ता है। यानी कि वनुआतु और टोंगा के बीच में ये फिजी की लोकेशन है। फिजी की जो राजधानी है वो है सुवा, ये इसकी कैपिटल है। अगर आपसे ओशन की दृष्टि से पूछा जाए तो पैसिफिक ओशन में ये पड़ता है। इसके ऊपर फिर ये छोटे छोटे कंट्री हैं, तुवालू है, समोवा है। ऑस्ट्रेलिया के ईस्ट में ये सारे कंट्री पड़ते हैं, पैसिफिक ओशियन में पड़ते हैं। साउथ या नॉर्थ, तो ये क्या पढ़ते हैं, साउथ में पढ़ते हैं, पैसिफिक ओशियन में। न्यूजीलैंड के नॉर्थ में ये है, ये देखिए यहाँ पर न्यूजीलैंड है। अच्छा, ये ऑस्ट्रेलिया का मैप है, देखिए यहाँ पर ये ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है, यहीं पे जो कोरल रीफ पूछी जाती है ना वो यहीं पर पाई जाती है। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है कमेंट में आपको बताना है। इसके अलावा और भी मैं लोकेशन आपको दिखाई दे रहा हूँ। ये है पापुआ न्यू गिनी, ये भी इंपॉर्टेंट लोकेशन है। न्यूजीलैंड मैंने आपको बताया ही। तुवालू भी कई बार पूछा गया है यूपीएससी में, है ना। एक नौरू देश है, नौरू देखिए यहाँ पर है। ये जो पूरा ये एरिया है इसको माइक्रोनेशिया कहते हैं। ये जो पास का एरिया है देखिए, फेडरेटेड स्टेट ऑफ माइक्रोनेशिया, तो ये पूरा एरिया है। ये किरिबाती के बारे में आपने सुना होगा, ये किरिबाती है। ऑस्ट्रेलिया के इधर आएंगे तो यहाँ पे इंडियन ओशन पड़ता है। ऑस्ट्रेलिया के साउथ में जाएंगे तो साउथर्न ओशियन पड़ता है। बॉस स्ट्रेट तस्मानिया और ऑस्ट्रेलिया को अलग करती है, तो मैपिंग देख लीजिए, यहाँ पे थोड़ा सा हम देख रहे हैं क्योंकि यहाँ पे देखिए तस्मान सी भी है। तस्मान सी किसके किसके बीच में है, ये ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड के बीच में है, ठीक है। और न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन है। ऑस्ट्रेलिया की आपको बताना है। तो आज का करंट अफेयर का क्लास यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग इसको अधिक से अधिक शेयर करें, लोगों तक पहुंचाएं, जिससे क्लास आगे कंटिन्यू रह सके। नए साल की बहुत सारी शुभकामनाएं आपको, ढेरों शुभकामनाएं। नया साल हर दृष्टि से आपके लिए सफल हो, सुखद हो, आपके परिवार के लिए, आपकी निजी जिंदगी के लिए। आप असीम ऊंचाइयों को छुएं, नई सफलताएं अर्जित करें, ऐसी शुभकामनाओं के साथ thank you, thank you very much.